नमस्कार, आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं ज्योतिष सम्मत बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के, और जो आजकल चर्चा का विषय बना हुआ हमारा वह है देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन को लेकर के। देवगुरु बृहस्पति अपने राशि परिवर्तन कर चुके हैं, अर्थात आज 20 नवंबर सन 2020 को देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन हुआ। देवगुरु बृहस्पति पहले अपनी मूल त्रिकोण राशि अर्थात धनु राशि में स्थित थे, जो कि 20 नवंबर को राशि परिवर्तन करने के पश्चात अब मकर राशि में चले गए हैं। देवगुरु बृहस्पति की जो यह राशि है मकर राशि, यह नीच राशि होती है, और कैसे नीच राशि का शुभाशुभ फल रहने वाला है अगले तेरह माह तक, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति तेरह माह तक एक राशि में संचरण करते हैं, तदुपरांत अपनी राशि परिवर्तन करते हैं। हमारे सौरमंडल के सबसे बड़े यह ग्रह देवगुरु बृहस्पति हमारी जन्म पत्रिका में भी गुरु, पति, सुख, धर्म, आध्यात्म, संतान, पुत्र, विद्या, विवेक, बुद्धि, बड़ा भाई, स्वर्णाकार, ज्योतिष आदि विद्याओं का कारक ग्रह माना जाता है। हमारे शरीर में लीवर, हृदय कोश, फेफड़ों का और पाचन प्रक्रिया और कान आदि का कारक ग्रह भी देवगुरु बृहस्पति को ही माना जाता है। ऐसी स्थिति में बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह हमारे लिए देवगुरु बृहस्पति। धनु और मीन राशि का जो स्वामी ग्रह है यह देवगुरु बृहस्पति है। सदैव सकारात्मक और सात्विक ग्रह है, लेकिन जब यह देवगुरु बृहस्पति नीच राशित्व में आते हैं, अष्टम भाव में जाते हैं या कहीं पर मार्केश होते हैं, तो तब यदि हम अपना आचरण शुद्ध नहीं रखते हैं तो ऐसी स्थिति में हमें बहुत तकलीफ देने का कार्य भी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं देवगुरु बृहस्पति का यह राशि परिवर्तन और विभिन्न राशि में जन्मे जातकों पर क्या इसका विशेष प्रभाव रहेगा। तो हमने बात की मेष राशि से लेकर के मकर राशि के जातकों की, और आज जो राशि है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों पर क्या प्रभाव इस राशि परिवर्तन का होगा यह हम जानेंगे, लेकिन उससे पूर्व मैं आपको यह बता दूं कि यह जो गोचर है यह चंद्र कुंडली के माध्यम से तैयार किया गया है, अर्थात इसको लग्न कुंडली से न देखें। यदि आपकी जन्म पत्रिका में भी चंद्रमा ग्यारह अंक जहां पर लिखा है वहां पर चंद्रमा स्थित है तो निश्चित रूप से आपकी कुंभ राशि बनेगी और यह राशिफल अर्थात इस शुभाशुभ फल देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन का आपके लिए है। तो आइए जानते हैं कुंभ राशि के जातकों के लिए कैसी स्थिति बन रही है। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए परोक्ष में पहले धनु राशिस्थ देवगुरु बृहस्पति लाभ स्थान में स्थित हुए थे। अब यह राशि परिवर्तन करके आपके लिए व्यय स्थान पर चले जाएंगे और शनि के साथ युति बनाएंगे आपके राशि स्वामी के साथ। देवगुरु बृहस्पति का व्यय भाव में जाना निश्चित रूप से कुंभ राशि के जातकों के लिए थोड़ा बहुत चिंता का विषय तो है। ऐसी स्थिति में जबकि देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टियां हैं वह भी पंचम दृष्टि जो रहेगी वह चतुर्थ स्थान पर रहेगी, सप्तम दृष्टि छठे स्थान पर और नवम जो दृष्टि रहेगी वह अष्टम स्थान पर रहेगी। ऐसी स्थिति में विशेष सतर्क सावधान अवश्य रहना चाहिए। कुंभ राशि के जातकों के लिए द्वादश गुरु होने से वृथा दौड़ धूप रहे, आय कम और खर्च अत्यधिक रहे, कार्यों में अनेक बाधाएं आ सकती हैं, शारीरिक कष्ट भी आपको मिल सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कोई भी ग्रह जब अपने गति परिवर्तन करता है तो कहीं ना कहीं हमें सुख देने का भी कार्य करता है। तो सुख भाव पर देवगुरु बृहस्पति के जो पंचम दृष्टि रहेगी वह बनी रहेगी, अर्थात किसी प्रकार से आपकी सुख सुविधाओं में किसी प्रकार की चिंताएं आपको करने की आवश्यकता नहीं, किसी प्रकार की कमी नहीं आने वाली है। ऐसी स्थिति में शरीर का बहुत ख्याल रखना होगा। अत्यधिक यात्राओं को करने से बचें, अनावश्यक यात्राओं को करने करने से आपको बचना चाहिए। अत्यधिक किसी भी प्रकार से व्यय करने से आपको बचना चाहिए। अनावश्यक व्यय जिसे हम कहते हैं, जो चीज़ें लेने जो हमारे किसी कार्य की नहीं है, ऐसी चीज़ों को लेने से आपको बचना चाहिए। भूमि संबंधित इत्यादि क्रय विक्रय करने करते समय विशेष सावधान आपको रहना चाहिए और स्वस्थ खान पान पर विशेष रूप से आपको ध्यान देना चाहिए। कुंभ राशि के जातकों को अपने खान पान को शुद्ध आपको करना चाहिए, अर्थात सात्विक भोजन करें और सात्विकता में जिए। धर्म कर्म इत्यादि के क्षेत्र में बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले, भले ही आपके अंदर कितने भी नास्तिक नास्तिकता रहे उसको आस्तिकता में बदले और आस्तिक बने। सदैव गुरुजनों का आपको नित्य पूजन आज्ञा इत्यादि कर, करनी चाहिए, उनकी आज्ञा का पालन करें और उनका पूजन इत्यादि मान सम्मान इत्यादि करें, घर में बुजुर्गों का मान सम्मान इत्यादि करें तो आपके लिए यह राशि परिवर्तन अत्यधिक लाभकारी बन सकता है। ऐसी स्थिति में छठे स्थान पर उच्च दृष्टि देवगुरु बृहस्पति की होगी कुंभ राशि के जातकों के लिए, तो यहाँ भी किसी भी प्रकार से आपका हित ही होगा, अनहित नहीं होगा, भारी शत्रुओं से बचाव होगा और कर्ज इत्यादि लेने से आपको इस पीरियड में बच करके चलना होगा। अर्थात अत्यधिक कर्ज आप न तो दें और न ही लें। ऐसी स्थिति यदि आती है कर्ज लेन देन की तो आपके लिए समस्या उत्पन्न हो सकती है यदि आप किसी प्रकार से धन आप अपना फंसाते हैं तो निश्चित रूप से आपको सतर्क सावधान रहना चाहिए, शारीरिक स्वच्छता बनाए रखनी चाहिए, स्वच्छता का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए और यह राशि परिवर्तन आपके लिए अत्यंत मंगलकारी हो, यही हम मंगल कामनाएं करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर अवश्य करिएगा। चैनल पर यदि नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और किसी भी प्रकार से यदि आप कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो निश्चित रूप से हमारे व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है, वहां से आप व्हाट्सएप पर हमें किसी प्रकार का इस राशि परिवर्तन को लेकर के गुरु की दशा, महादशा इत्यादि से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो निश्चित रूप से आप हमें पहुंचाएं, हम उसका समाधान आपको बताने का।